मुख्य मंत्री बोले बैतूल जिले ने रिकॉर्ड तोड़ा स्कूल शिक्षा मंत्री ने किया दान्स खबर मध्य प्रदेश के जिला बैतूल से है मुख्य मंत्री कन्यादान योजना से बैतूल जिले में 2135 से अधिक सामुहिक विवाह संपन हुए बैतूल मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में एक नया रिकॉर्ड बन गया है इसे लेकर मुख्य मंत्री शिवराज सिंग जोहान जहां बेहद उत्साहित हैं वही प्रदेश की स्कूल शिक्षा और सामान्य प्रशासन विभाग के मंत्री इंदर सिंग पर मार्श्वयम को मृत्य करने से नहीं रोप पाए हैं बैतूल जिले के प्रभारी मंत्री होने से उनकी खुशी दोगुनी हो गई है दरसल मुखय मंत्री कञ्यादान योजणा से बैतूल जिले में मंगलवार को 2,135 से भी अधिक सामूहिक विवाह संपन हुए हैं बैतूल जिला मुख्याले पर 12-20 इनकी सामूहिक विवाह संपन कराये गए हैं देखें मंत्री का दांस प्रदेश के स्कूल शिक्षा मंत्री और जिले के प्रभारी मंत्री इंदर सिंग परमार सामुहिक विवाह कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बैतूल पहुँचे मुख्य मंत्री कन्यादान योजना के सामूहिक विवाह कार्यक्रम के पूर्ट जब बारात निकली तो प्रभारी मंत्री इंदर सिंग परमार ने उपस्तित होकर मृत्य का आनंद लिया सभी दुलों को आगामी जीवन की शुपकामनाय प्रेशित की इस दोरान बीजेपी जिला संगर्थन प्रभारी सुझी जैन सांसद दुर्गादा सुई के पूर्व सांसद हेमंध खंडेलवाल जिला ध्यक्ष आदित्य बबला शुकला विधायक डॉक्टर योगेश पंडा बाराक पुलिस परेड मैदान में पहुंची जहां पारम परिक्रीती रिवाज के साथ विवाह संपन हुए दीमपूर में भी सामुहिक विवाह संपन कराए गए इस दोरान बड़ी संख्या में दूलहा और दुलहन के परिवार के लोग ग्रामी जन प्रतिनिद्यों ने श परिवासन और सभी जन प्रतिनिद्यों को बधाये दी उन्होंने कहा कि आज बैतूल जिले ने तो रिकॉर्ड तोड़ दिया है मुख्या मंत्री कन्यादान योजना में सबसे अधिक विवाह बैतूल में संपन हो रहे हैं मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में अब तक के आयोजनों में ये पहला अफसर है कि इतनी बड़ी संख्या में नवदम पती अपने वैवाहिक जीवन की शुरुआत कर रहे हैं बैतूल से जिला व्योरो चीप मोहन प्रजापती की रिपोर्ट